हेलो स्टूडेंट्स वेल्कम टे ओर यूट्यूब चैनल अंजी पेटा सें सल्यूशन वाले चैट्टर दे सेंसी क्यूशन तो बाद हुन टू थ्री माक्स दे जड़े कॉस्चन जेता अनुपेपर दे वेचे दे वेचे देविच नमेरिकल प्रॉब्लम्स आउंदिगे इस चैट्र जो वो कॉंटीनू करांगे अंजी बटा फर्स्ट नमेरिकल दी स्टेट्मेंट देखो एक कमर्शल सेंपल ऑफ सल्फियूरिक एसिड एच्टो एससो फोर फिफ्टीन परसंट बाइवेट ते ता डिकोड़ी देंसिटी के में दितिया देंसिटी के बरबरतिया 1.10 ग्राम मिली लिटर इंवर्स कैलकुलेट करनी तो उसी मुलेरिटी अंजी बटा 15 परसंट सल्फियूरिक ए 15 गराम मास उफ उसी यादर रखना है जदो उन फ़ानों इधा परसंटेज गिवन दिती होबी किसे भी सल्फियूरिक दी तो ओधे उख़ो 100 गराम जेडाया। वह साथे यो परसंटेज जीडस नो फिटे टे उच्टी सनो दिती है वो साुड़कोड मास उफ सल्यूरिक उ मोल्स अफ सल्यूट दिवाइड़ बाइड़ वॉल्यूम अफ सल्यूशन इन मिलीलिटर थे उपर थाउजंड दे नाड़ मुल्टिप्लाई अब तो पहला है असे मोल्स अफ सल्यूट फॉइंड करांगे अची मोल्स अफ सल्यूट के दे बरबर 15 ग्राम हैगा सल्यूरिक अशिट दा वेट वोध मॉल्यूलर मासा है और 98 तुसे यहनू कैल्कुलेट करूंगे दा डिकोल आड़ना जिए 0.153 उसतो बाद डेंसिटी नू यूज करके सी वॉल्यूम फाइंड करांगे डेंसिटी के दिए बरबर हूंद या मास पॉन वॉल्यूम यह इयु घ्रमास अवल जिर्ढा मास है फेट उल्यू बाइस सल्यूरिशन अइव देखोना ऐबंड जिए лиेंड करना आतके आख़ें लेक्ट वॉल्यूम फार्मूलरा की लगूगा थे 90.91 मिलिलीटर तुसी जद इस फॉर्मिलेच पॉट करूंगे दिया वैलियूज तो ता डिकॉल की आ जा जा ना 0.153 multiply 1000 divided by 90.91 तो तुसी नूँ कैलकुलिट करूंगे ता डिकॉल आंसर आ जा जा ना 1.68 ते पिछे जनी मुलारिटी दी यूनिट 2nd numerical दी statement देखो एक commercially available sample of यह यह एक correction करने वाड़ी है यह सटे कोल सिलोफियूरिक आसिद नी यह नने HCl दित्ता ते यह की आ हुगा सटे कोल hydrochloric acid hydrochloric acid is 38% by weight density यह देवेच भी गिवन दित्ती यह ब्रैकेट दिवेच दा नू calculate the molarity यह सेम निमेरिकल है फस्ट निमेरिकल वरगा देखोई नू कितना solve करना moles of HCl जब moles of solute भी कह सकते हैं केदे ब्राबर होगा यह होगा 38 divided by molecular mass of HCl 36.5 जदी value रहनी था देखोड 1.041 next volume of solution mass of solution किनना है 100 gram total solution बनादा divided by 1.19 9 जडी यह वो density देती है यहनू solve करके था डिकोड हैना 84.033 यह था डिकोड हैना volume of solution next जदो तुसी molarity दे फार्मूले चेदी value पुट करूँगे था डिकोड जडी molarity के दे ब्राबर राजनी है molarity equal to 1.041 multiply by 1000 divided by 84.033 यह था डिकोड़ अंसर है ना 12.38 molar अड़ नमेरिकल दी स्टेटमेंट देखो calculate the mole fraction of ethanol water in a sample which contain 95% ethanol by mass यह था मीनिंग किया है कि ethanol and water दा solution बनेया होया ज़े दे वेच्च 95% जड़ा ethanol present है 95 ग्राम जड़ा ethanol हो 100 ग्राम पूरे solution दे विच प्रेजन mole fraction दोना दा find करना होना तो पहला आसी दोना दे moles calculate करांगे फिर आसी mole fraction दा फार्मूला लगाके यहनों calculate कर दिया है mass of ethanol के दे ब्राबर देता 95 ग्राम mass of water find करन दे लए 95 नो 100 ग्राम ज़ाँगे क्यों क्यों पूरे solution दे विच प्रेज़एदा weight minus हो जूगा तो इस अड़ेकोड़ मास of water आ जूगा 100 माइनस 95 इस अड़ेकोड़ आ जणा 5 ग्राम तो मोल्स नों आसी small n देना रीप्रेजेंट कर दे है moles of ethanol इस अड़ेकोड़ के दे ब्राबर आऊगा weight of जा mass of ethanol divided by molecular mass of ethanol 46 2.06 mass of water किन्ना divided by molar mass of water 18 Kbc क्याल्यूट करके आ ज़ेना 0.277 सब्त बेला सी ethanol दो mole fraction क्याल्यूट कर रहने है mole fraction उसी small x जिनाल रीप्रेजेंट कर दे है mole fraction of ethanol क्याल्यूट क्याल्यूट करना असी number of moles of ethanol उपर खांगे numerator देवेचे, ते divided by sum of both number of moles of components, दोना दे moles जड़ेया थरले उना दा sum करांगे mole fraction of ethanol calculator करके याना 0.88 इबटा mole fraction of water calculator करने देले, यसे यहनों 1 चो subtract कर दमागे 1 minus 0.88 इकोला ज़ेना, 0.12 is the answer फूर्थ नमेरिकल दी statement देखो 2.82 gram of glucose, molar mass equal to 180, is dissolved in 30 gram of water, calculate the mole fraction of glucose and water, यदबच बटा सानो 2 component हा, glucose दे water, उना दोना दे सानो, weight देता है, 30 gram दे 2.82, उना दे molar mass given, एक दा molar mass देता है, तुसी water दा molar mass याद रिखना, 18 gram हुंदा, 18 ते उस्तो बाद उना दोना दी components दी, आसी mole fraction find कर नहीं है तो साब्तो पहला आँ सिखे करांगे, नदे number of moles कर लमागे glucose दे भी, ते वाटर दे भी ते आसी फिर होना दी, mole fraction calculate कर लमागे number of moles of glucose के दे पर रबर आएना 2.82 by 180 पिटा ही calculate करके सादे कुल आएना 0.0156 उने पिटा सी number of moles of water दे calculate कर दे है NW equal to 30 divided by molar mass 18 तो सी याद रखना, equal to के दे बरबर आगिया 1.67 यदी value आगी 1.67 ना भी calculate the mole fraction of glucose mole fraction of glucose XG XG, X मतलब mole fraction G मतलब glucose, सब्सक्रिप्ट G दा मतलब किया glucose, equal to 0.0156 0.056 divided by sum of mole fraction of both components 0.0156 plus 1.67 मतलब कालकुलेट करके सादे कुल की बन जणा सादे कुल की जणा 0.0093 ना भी calculate the mole fraction of water and mole fraction of water आगिया 1-0.0093 यहनु माइनस करके सादे कुल अंसर आए ना यहनु माइनस करके सादे कुल अंसर गया हुगा 0.9907 is the correct answer a sugar syrup of weight 214.2 gram contains 34.2 gram of sugar यह दा sugar दा सानो molecular formula देता calculate the mole fraction of sugar इन दा syrup यहन जबिटा इदे बच भी दो component आशादे कुल sugar वाटर आशी दोना दे यहला number of moles करड़ांगे फिर उना दी mole collection calculate करांगे mass of sugar के दे equal 34.2 gram mass of water के दे equal आशादे टोटल वेट दे विच्चो 34.2 gram माइनस करदांगे सादे कुल water दा मास आशादे कुल mass of water के ना आगिया mass of water 180 gram आगिया असी होन number of moles दोने components से calculate करांगे number of moles of sugar ns equal to 34.2 divided by 342 यह के दे equal आगिया 0.1 0.1 दे equal आगिया ते number of moles of water के दे बराबर आगिया 180 divided by 18 molar mass of water cutting करके सादे दे 10 दे equal आगिया now we calculate the mole fraction of sugar beta x of sugar equal to 0.1 divided by 0.1 दोने components दे number of moles दे साम equal to के दे बराबर आइना equal के दे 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 0.1 10.1 यह के दे बराबर आगिया 0.009 beta this is the correct answer the osmotic pressure in pascal exerted by solution prepared by dissolving 1 gram of polymer of molar mass 185,000 in 450 ml of water at 37 degree celsius beta सिमरीकल दे वेच तुसी osmotic pressure जड़ा है वो calculate करना वो भी pascal दे वेच calculate करना unit भी एक mention की थी के pascal दे वेचे जड़ा osmotic pressure calculate करो जड़ा के solution द्वारा exert कीता है जन्द मतलो solution ओ osmotic pressure लगाऊंदा पिया 1 gram of polymer जड़ा का polymer हो दा 1 gram जिपनों dissolve कीता सी 450 ml of water ते temperature हैगा 37 degree celsius तुछे दे वेच गल याद रखनी है ये वड़ा फार्मुला जड़ा इस इन्वारिकल दे विच यूज होणा उसी ते याँ नए नोट कर लो साउत पहला आसी temperature थे volume नो convert कर लने है 1000 नडवाइड करके लीटर दे विच convert कर ले इसी temperature नो भी 273 एड़ करके केलिवेंच convert कर लने जिवेटा हार दी वैल्यू है गिया 8.314 इन्टू 10 raised to power 3 पास्कल लीटर केलिवें निवर्स ए मोल लीटर्स अंजी होने सारी याँ वैल्यू जड़िगा है असी इस से फॉर्मूले चपट करके अपना osmotic pressure calculate कर दे है के solution किना एक्जर्ट करदा तारी calculation करके ता दे कोड़ी पाई दी वैल्यू, osmotic pressure दी वैल्यू जड़िगा 13.9 ते ओ वैल्यू ता दे कोड़ी पास्कल दी बेचाबूगी इस इस दी प्रेक्ट आंसर अंज बिटा 7 निम्हें रिकल दी स्टेटमें देखो calculate the molar elevation constant of water it is given that 0.1 molar aqua solution of substance boiled at 100.052 degrees celsius अजी एदे विच तुसी calculate की करना calculate तुसी करना है देवेच molar elevation constant of water वैटा देविच तुसी calculate करनी है कि kbz value calculate करनी है अथा नो given की दिता है 0.1 molar मतलो हूंदा molality एदान molality given दिता है मतलो small m दी value देवेच दिता है 0.1 next की दिता है नार्मल जीडा water सादे कोड कीने दिता हूंदा 100 degree celsius दे एदान दिता भी देविच कुछ चीज आइड की थी water देविच तो दा boiling point increase हो गिया इसे numerical देविच सादे कोड दो terms given है एक है गी है molality दी value एक है गी है boiling point of solution तो उसी elevation in boiling point वाली colligative property दा result यूज करांगे delta tb equal to kb into small m kb दी value के दे ब्राबरा जनी है delta tb divided by m molality बटासथी tb दी value हुंदी है उसे के दे ब्राबर हुंदी है boiling point of solution minus boiling point of pure solvent divided by m boiling point of solution करने देथा 100.52 minus boiling point pure water था के ना हूंदा 100 degree celsius divided by m molality करने है 0.1 equal है जुगा 0.052 थे equal है ना divided by 0.1 बैटा यू तो इसे calculate करूंगे साथ एकोल answer है ना 0.52 0.52 0.52 Kelvin kg mol inverse this is the correct answer अंजी बैटा 8th numerical थे statement देखो addition of 0.643 gram of compound 250 ml of benzene density जरी given दिती है lowers the freezing point from 5.51 degree celsius to 5.03 degree celsius KF cryoscopic constant for benzene 5.12 calculate the molar mass of the compound statement समझोगे ला दिया ना इस compound नू benzene जानी की solvent देवेच add करन तो बाद freezing point जडा या वो cut गया पहला पहला freeze हुन्दा 5.51 degree celsius ते 5.03 degree celsius अंजी बेटा तुसी यहना दोना नो multiply करके की कड़ेना weight of solvent then यहना दोना नो माइनस करके साड़ेकोड की निकड़ना delta TFD value उस तो बाद से colligative property दा formula लाके molar mass of compound जा salute नू calculate करांगे अंजी देखो के ददा करना है नू वेटा salute दा वेटा गिवन हो यसी लिखले 0.643 वेटा solvent दा weight calculate करना दे लागी साणनो यह density ते आ volume नू दोना नू multiply करना पहुगा density equal to mass upon volume दा formula लाके density नू volume देना मल्टीपले करांगे ते साड़ेकोड़े चीजे ग्राम दे वेचे इस टर्म नू तो इस टर्म नू आवड़ी टर्म केड़ी यह साड़ेकोड़ volume बाड़ी आवड़ी टर्म हैगी density density वाड़ी जो दोना नू multiply करांगे milliliter देना मिली लिटर काट जोगा इना दोना नू multiply करके तो एदा अंसर साड़ेकोड़ा जाना 43.95 ग्राम इस इस दी वैल्यू आफ solvent वीट क्राइस्कूपिक कॉंस्टन दी वैल्यू की समगेवें देती है kf equal to 5.12 2 Kelvin kg mole inverse next delta tf depression in freezing point 5.515 दे विच्चों minus करांगे 5.03 वीटा ये calculate करके साड़ेकोड़ा जाना 0.48 degree celsius mb equal to kf weight of salute multiply by 1000 divided by delta tf multiply by weight of solvent वीटा सार ये values बुट कर अंत बाद साड़ेकोड़ी calculate करके जाना 155.87 gram mole inverse वीटा ये approximatory value साड़ेकोड़ा जानी है 156 gram mole inverse this is the correct answer ninth numerical statement देखो the boiling point of benzene is 353.23 Kelvin when 1.80 gram of non-volatile non-ionization salute was dissolved in 90 gram of benzene the boiling point raised to 354.11 Kelvin calculate the molar mass of salute kb for benzene equal to 2.53 Kelvin kg mole inverse boiling point benzene solvent solvent benzene 1.80 gram salute dissolve that benzene 90 gram solvent benzene non-volatile Na boiling point a delta tb elevation boiling point collegative property related calculate the molar mass of the slit kb given first numerical formula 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 a value pb not the value the value the value 354 boiling point of solution boiling point of pure solvent the weight formula values fill the value given the value the value calculate solution the boiling point minus pure solvent boiling point 0.88 kelvin wb weight absolute 1.8 gram 90 90 kb value given 2.53 kg mole inverse molar mass of kb kb wb into 1000 divided by w into delta tb the value the value is 2.53 multiply 1.8 multiply 1000 divided by 90 weight of solvent weight of solvent 0.88 elevation in boiling point the value is calculate molar mass of solution 57.5 gram mole mole last numerical statement 45 gram of ethylene glycol is mixed with 600 gram of water 600 gram of water 600 gram of water 600 gram of solvent is present what is the freezing point of solution tf freezing point of solution of solution . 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 W हेगा, मास ओफ सॉल्वेंट, W भी हेगा, मास ओफ स्लिूट, MB तुसी कैलकुलेट कर लेना, MB केदा कैलकुलेट करूंगे, तुसी इस इथिलीन कलाइकोल दा मोलर मास कैलकुलेट करना, कार्बन दा मास होंदा 12, दो कार्बन दा किन्न हो गया, 24 प्लस 6 प्लस एक ऑक्सिजन दा होंदा 16, दो कार्बन दा हो गया 32, पेटा जट उसे इन्हों ऐड करूंगे, ता डेकोल ए 62 इथा मोलर मास इथिलीन कलाइकोल दा, हो जटा हो बन जटा, सारिया वैल्यूस ऐसी लिखिया है, इससे फॉर्मूले देवेचे फिल करता हैंगे, डेल्टा टीएफ इकोल टू, हाँचे पेटा सारिया वैल्यूस कैलकुलेट करके साट एकोल, डेल्टा टीएफ के दिवर अबर होंदा, डेल्टा टीएफ इकोल टू, फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ और साल्वेंट अबला हैगा, फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ प्योर्सॉल्वेंट, बेटा फिर फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ प्योर्सॉल्वेंट, असी फाइंड करना, फ्रीजिंग पॉइंग पॉइंट ऑफ सुल्यूशन, फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सुल्यूशन केदे ब्राबर होगा, 273.15 माइनस जैल्टा ठीक है बेट है किनना है कैल्कुलेट करके 2.25 इन्हों माइनस करां तो बाद साइड कोड़ आंसर है ना 270.9 का 11 इस दी प्रेक्ट आंसर मैं जी बेटा नुमेरिकल्स तो बाद इस चेप्टर ते विच्छों जड़े थ्योरी वड़े कॉस्चन है टू माक्स दे होने है जी बेटा फर्स्ट कॉस्चन है गा define colligative properties the properties of the solutions which depends upon the number of salute particles but not on the nature of salute are called colligative properties ओ प्रॉप्रिटीस solutions दिया है जेडिगा के सानु सिर्फ केते डिपेंड कर दिया चाहिए constant और ibluscopic constant and molal depression constant और cryoscopic constant यहना दोने ते तुछी definition लिखनी है पहला फर्स्ट दी definition देखो molal elevation constant दी it is defined as the elevation in boiling point for one molal solution molal elevation constant जेड़ा है जा कहलो ibluscopic constant के दे ब्राबर हुंदा elevation in boiling point आ जेड़ा डेल्टा टीबी आए कि हैंदा जड़ा temperature बदया होया कहलो जड़ा normal temperature नालो जादा आया उन्हों कहेंदे elevation in boiling point ते कोदो हुंदा delta tb equal to kb दे ब्राबर कदो हुंदा जदो molality जड़ा वान हुंदी है ते जड़ा result हुंदा delta tb proportional to small m जाने के molality of solution ते असी जदो एदा sign हटाओने हुने proportionality दा ते एकल to लेकिया ज़ा की बन देंदा kb into m आँ बड़े m the value जो दुसी 1 put करूंगे मतलब molality नो 1 लाऊंगे molality 1 ता मतलब किया जदो असी एक mole solute नो 1 kg of solvent जा 1000 g of solvent दे विचे dissolve कर दे है तो असी उन्हों कहने 1 mole solution बेसेकल इसी करना किया सही इस m नो unity पुट करके value इस m the value 1 पुट करके असी delta tb नो kb दे बराबर लाकिया जाना के साथ कोड kb दे वैल्यू कोई नो कोई define हो जोगे जड़ी के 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 बराबर आ जानती है नेक्स्ट कॉस्चन साथ कोड़ देखो इंपॉटन्ट हा वाट इज ऑस्मोसिस एंड डिफ्यूजन फ़स्ट पार्ट जड़ा है एमसी क्यूज दा इसे सल्यूशन वड़े चेप्टर तो पहले इस चैनल ते अपलोड होया है उदे विच मैं प्रॉपर डाइग्राम बना इने विच सॉल्वन्ट मॉलिक्यूल्स मूवज थ्रो सेमी पर्मेबल मेंब्रन फ्रॉम धेर हायर कंसेंट्रेशन तो लोर कंसेंट्रेशन ये विच किया है विच सॉल्वन्ट मॉलिक्यूल्स मूव कर देया सेमी पर्मेबल मेंब्रन दे थ्रो उधी हाई कंसेंट्रेशन तो अपनी low concentration वाल move कर दे, मतलब जी एक पस से solvent जादा आया, तो high अपनी concentration तो अपनी low concentration वाल move करूगा, through the SPM, semi-permeable membrane दे थूँआ, move करूगा, ओ साड़े कोड हैगी या, process osmosis, diffusion की है, it is the process in which molecules moves from their higher concentration to their lower concentration, diffusion कोई भी semi-permeable membrane ने use होंदी, ये दे भीचे normal membrane ये यूज होंदी है, जे दे भीचे solvent भी move कर सकते हैं, ते salute particles भी move कर सकते है, SPM दे भीचे सिर्फ एक कोई solvent molecule क्यों move कर दे से, क्योंकि solvent molecule the size बहुत छोटा होंदा है, ये जेड़ा SPM semi-permeable membrane दे भीचे जेड़िए, pores होंदी है, छोटे-छोटे शोटे सुराख होंदे है, ओ दे भीचे कले solvent molecules move कर सकते है, salute भीचे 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 लिखना, molecules जेड़िए, ओ अपने higher concentration तो lower concentration भाल move कर दे है, सिर्फ diffusion भाली प्रसेस चे तुसी ये लिखना, SPM दी बारे दे भीचे कोई गल नहीं करने, diffusion दे भीचे SPM बारे कोई गल नहीं करने, फोर्त क्योंकि what is event of factor, event of factor दे तुसी definition लिखने है, event of factor कि क्या, event of factor i gives the extent of association or dissociation of salute in the solution, event of factor दे तुसी definition ये तो याद रखने है, it may be defined as ratio of absorbed colligative property to the calculated colligative property observed colligative property जगे calculated colligative property दा मतलब किया pose करो मेरे कोड़ आ एक container एदे वे चसी किलिया एदे वे चसी water ले लिया हिए एच्टु ओ ते एदे चसी add किता sodium chloride दा salt NaCl sodium chloride दा salt add किता जद वसी नों ते ची dissolve करांगे ते इसानु देखा नों लगदा NACL दे किनने मोल है? Only one मोल. यह साड़कुल की या? Calculated Colligative Property. Calculated Colligative Property नो उसी Normal Colligative Property की गिनने. Normal Colligative Property दी कहादने है? So, सानू normal ही लगदा कि यह देख 1 कोई मोल है NACL दा. बट जदो यह solution देवेचे add हो गया? Solution देवेचे की हुणा? जदो यह solution देवेचे गया अपने आइंस देवेचे टोटा जाना. अउन एक मोल NACL दा हो गया? एक मोल CL माइनस दा हो गया? टोटल मोल्स किनने हो गया? मतलो सानू ए उब्जर्वेशन मिड़ी. सानू ए की मिड़ी? सानू ए उब्जर्वेशन मिड़ी. एक मोल्स किनने हो गया? असी मानके किनने चले से किनने मोला NACL दे 1. तो साथे को आई दी वेल्यू किननी आ गई? 2. इस इस दी रेंट ओफेक्टर. एद्दा रेंट ओफेक्टर ची कर देया है. और देखो एदी बैफेल एदा फॉर्मूला लिखिया. इस दी बैफेक्टर देखो आई दी वेल्यू के लिखिया. I equal to observed collective property divided by calculated collective property, जाए नूसी normal collective property भी गएनने है. अंजी question number 5 देखो. write down the factors affecting the solubility of solid in liquid. जोदों उसी कैसे solid नो liquid देबचे dissolve कर देया. यहां थे केड़े केड़े फेक्टर जेड़े ओधी solubility दे एफेक्ट पहुंदे है तो एदे विच अंसर देखो बिटा साबतो पहला पॉइंट हागा nature of slute and the solvent मतलब slute दी नेचर ते solvent दी नेचर ते भी डपेंड करूगा कि ओ solute वेचे dissolve होगा के नहीं होगा जे में आपके एक हैली के like dissolves like मतलब जेड़े similar होणगे ओ ही एक दूसरे चे dissolve होणगे मतलब जेड़े polar हो polar देविचे dissolve होणगे जेड़े non polar हो non polar देविचे dissolve होणगे यहनु केंदे like dissolves like effect of temperature पहोणदा temperature इंक्रीज करने नाल solubility ऐलब जयाद कर देफ्टा देविचे होख्या काट chapters a increase in temperature मतलब temperature नू increase करन दे नाल दोने केस दे विच increase कीते temperature बट solubility दे दोना ते effect बेंदा A solubility ते effect बेंदा उ depend करदा के जड़ी ता D solution बनदा जड़ा ओ exothermic reaction है के endothermic reaction है बेटा उते depend करदा basically तुसे यहाँ दो पॉइंट जड़े है के nature of salute and the solvent ते effect of temperature तुसे यह भी लेख सकते दो point आथ उसकेप भी कर सकते third point देखो क्योंकि उन्हेंने सिर्फ वसान नू factors लिखन लिखिया सी factors में नो ही लिखने third point हैगा effect of pressure प्रेशर दे नाल दी जड़ी हो solubility दे effect पेंदा जो तोसी किसे इफेक्टर जड़े एफेक्ट कर दे तुसे यह दो फेक्टर जाद रिखने है solubility of gases in liquid greatly जा mainly depends greatly यह mainly depend मतलब इना दो फेक्टर दे उपर एक हैगा temperature ते दूसरा हैगा pressure इना दो फेक्टर दे उपर ही डपेंड कर दा नेक्स्ट क्वेशन देखो क्वेशन नमबर सेवना वाई दा विपर प्रेशर ऑफ स्लूशन डिक्रीज वेन नॉन वॉलेटाइल स्लूट इज एडड़ इंटू इट जदो असी किसे solution नो बॉइल कर दे है उदा विपर प्रेशर बंदा इसे वी solution नो जदो उसी बॉइल क कर दे हैं आमन लो सब्सक्राइब इसे वाटरा कंटेनर देवेचे कोंटेनर असी यहनु इथे हीट दमागे यह बॉयल करूगा बॉयल कर के दे वेपर बिपर प्रेशर बणूगा किन्दे जदो वेपर प्रेशर सेलूशन दा बण दाओ कात क्यों जंद एपर प्रेशर ज वह सबसे में वंघुर्ण है उसाठ एक होड़ ग्लू कोज भी हो शागज है इस अरे टेले नॉन वॉलिटाइल सु नॉन वॉलॉटायल नॉन वॉलॉटायल मतलव no tendency to evaporate जिना दी evaporate होन दी tendency है नी मतलब के ओ evaporate होन दी समरा था है नी रखा दे एज़ना दे salute जेड़े evaporate ना होन जदों असी यह दे विच डिजॉल्व करांगे होगा कि जदों असी यह दे विच की एड़ करता non-volatile salute एड़ करता यह होगा आप बाउंडरी बनी है surface देनों से surface करने है यह से surface दे उपपर आ ब्लेक कलर दा मानलो salute दा बाटी कला आ solvent दा आ solvent दा आ solvent दा बटा जड़ा नॉन गोलेटल salute है ओ evaporate होन दी टेंसी नी रखादा अधा वेपर प्रेशर की होगा 0 मतलो ओदे करके वेपर प्रेशर बन ना ही नी ज़दो आ खला solvent सी जदे वाइट कलर दे मॉलेक्यूल से गे जड़े वाइट कलर दे मॉलेक्यूल है ओ solvent जड़ा ब्लेक कलर दा में तो ने मॉलेक्यूल दे शोकीता होगी गया जड़ो तो कल ला solvent इवाइट करता वदे नालकी होया जड़ो फिच बिच बिच केते पार्टली स्पेस लेली मतलो बिच्चे solvent मॉलेक्यूल है जड़े करके एदा वेपर प्रेशर की होगया काट गया क्यों क्योंके जड़े solute particles और वैपोरेट नहीं होना कि वधा विपर प्रेशर जीड़ा होना यहने overall solution दे जड़े विपर प्रेशर उत्ते effect पादाना इस करके अंसर देखो पेटा कि आ लाइन पेटा याद रखनी है because surface area is partly occupied by non-volatile solute and partly by solvent molecules मतलब अद्धा surface area non-volatile solute ने occupy कर लिया अद्धा surface area जब कुछ surface area होदा solvent molecules ने occupy कर लिया जड़े करके विपर प्रेशर कट गए 8th question is what are the conditions to get the accurate value of molar mass from the colligative properties उच्छे अदा नुकी है what are the conditions, ओ केडियां conditions है जड़े की conditions है to get the accurate value of molar mass accurate molar mass find कर सकी है salute दा जेदे वेचे कोई error ना होवे accurate दा मतलब जेदे वेचे कोई error ना आवे यो जेदे वेचे कोई गल्ती ना आवे first condition देखो salute should be non-volatile जेदा salute add करना ओ वो वो वोलेटाइल नहीं होना चाहिए volatile मतलब ओधा vapor pressure नहीं बाढ़ना चाहिए जेदा vapor pressure बढ़ूगा फिर O की होगा evaporate हो जोगा evaporate हो जोगा evaporate हो देना ला salute दी जेदी quantity या solution देवेचे salute दी quantity जेदी solution देवेचे काट जोगी जेदे करके चाड़को जड़ा correct molar mass ओ फाइंड नहीं का रहोगा देखो जे salute volatile होया volatile मतलब tendency to evaporate जेदी evaporate हो जेदी टेंसी हैगी है जेदी evaporate हो जेदी टेंसी हैगी है तो फिर O evaporate हो गया evaporate होके ओदा लेड़ा molar mass उस solution देवेचे काट जाना बटासी तक या उन्हेंने सानु क्या भी correct सानु accurate molar mass find करना तेरे दिन आड़ accurate molar mass find होना पहली condition की है के जेदा non-volatile होना चाहिए solution should be dilute उसी आ लाइन भी नाण मेंशन कर सकते है concentration of solution is not more than 5% मतलब 5% तो जादा नहीं होनी चाहिए साड़ेकोड accurate नहीं आउगी जे 5% तो ये जादा होगी 3rd point देखो does not undergo association or dissociation ना ही उधी association होए के ना ओधी dissociation होगी मतलब ना ओओ solute solution देवेचे जाके बड़े molecules बनावे bigger molecules बनावे ना ओओ छोटे molecules बनावे dissociate होके ते रसी होदी accurate molar mass the value find कर सकते है these are the 3 important conditions to get the accurate value of molar mass from colligative properties 9th question देखो define degree of dissociation and association degree of dissociation it is defined as the fraction of total substance that undergoes dissociation into ions किसे भी solute नो solution चैड़ कीता ओधी किन्नी fraction जड़ी किन्नी fraction जड़ी हा total substance दे विच्छों ओ अपने ions दे विच dissociate हो गई हा degree of dissociation similarly degree of association की हा it is defined as the fraction of total substance which combined to form associated molecules dissociation दा मतलब हुंदा अपने ions दे विच दोटना association मतलब हुंदा कि ओ जड़े slute दे molecules आपस विच जड़के का बड़ा molecules बना हुँदे ठीका bigger molecules last question which colligative property is preferred to measure molar mass relative lowering in vapor pressure next is elevation in boiling point third is depression in freezing point and four osmotic pressure इनने किया एना 4 colligative properties दे विच्चों मोलर mass find करना हो यासी कीडी colligative property नूँ prefer करानी ये दे विच्च जड़ा relative lowering in vapor pressure ये दे विच वेपर pressure की हिंदा कट दा मतलब इथिक condition ये vapor pressure कट हुगा second दे विच elevation in boiling point मतलब a high temperature दे हुग low temperature थे हुँद बट जड़ा osmotic pressure देखो एदे विच की ये pressure वाली condition एदे चे high temperature वाली एदे चे low temperature वाली बट जड़ा सड़े कोड osmotic pressure ये room temperature थे भी अपाईनू ये colligative property पलाई करसा this is the only colligative property which is used to measure the molar mass even at room temperature बट इस करके ये वाड़ी colligative property ये चारा colligative properties दे विच्चों ये नू preference देती जान दे कैसी इस colligative properties दे नाड़ी molar mass नू find करीगे ये देखो ये दा answer के लिखिया osmotic pressure measurement is preferred over all colligative properties इना colligative properties दे उपर सब तो उपर के दी मननी जान दिया osmotic pressure वाड़ी तू measure the molar mass क्यों मननी जान दिया मेरिजन भी दो नाड़ लिखे है तुसे भी note कर ले हो it can be measured in dilute solution dilute solution देखे भी ये है जड़ी ये applicable second point is it can be measured at room temperature इस colligative properties दे नाड़ किसे भी molar mass असे measure कर सा कभी जबटा जड़ी ये question तू माक्स दे question ये तानुन मेरिकल दे नाड़े भी आउगे पेपर देवेचे अंजबटा आपने feedback जड़ी ये comment box देवेचे जुरूर देव के वीडियो तानु के में लगई बाक्की मेंत कर देरो ये मिड़दियांसे की नमी वीडियो देवेचे ये चैनल नो subscribe करना ना पुलियो Thank you